हेलो दोस्तो प्राइमेक्चेनर में आपका बहुत बहुत सुवागत है दोस्तो कई बार हमारे साथ होता है कई बार हमारे साथ ऐसा होता है जब हम कोई फिरिज करते हैं तो उसमें प्रोपर हम बैक्यूम भी कर लेते हैं साथ में हम अच्छी तरीके से उसमें गैस भी डाल देते हैं जो जो प्रोसिस होता है सब कुछ हम अच्छी तरीके से करते हैं लेकिन फिर भी वो जो है बार बार चोक हो जाता है बार बार उसमें mistake आती है cooling की मतलब अच्छी तरीके से हम gas डालते हैं पूरी gas डालते हैं और साथ में हम vacuum भी अच्छी तरीके से करते हैं फिर भी हमारी जो cooling है वो नहीं हो पाती है कुछ time चलता है फिर और फिर वो कुछ तेर के बाद बंद हो जाता है तो ऐसी mistake क्यों आती है किस तरीके से आती है और ऐसा हम क्या करें जो कि उस fold को हम निकाल सकें क्योंकि हमारा compressor भी ठीक होता है हमारा condenser भी ठीक होता है हमारा जो freezer होता है वो भी सब कुछ ठीक होता है लेकिन फिर भी वो cooling हमारी नहीं कर पाता है बीस मेट पच्छिस मेट चलता है और उसके बाद cooling बंद कर देता है सुनी जो हो minus में जाने लगती है जो हम उसमें gas डालते हैं तो डालते ही डालते जैसी उसमें freezer में cooling आती है तो धीरे धीरे करके वो minus में सुनी बापस से जाने लगती है और आप देखो के कुछ टाइम के नहीं आप बंद कर दोगे फिरीज को तो फिर से वो सुनी जो है दस से उबर पहुंच जाती है और जैसी फिरीजर के अंदर कूलिंग आ जाती है तो फिर से माइनस की तरफ को बढ़ने लगती है तो ऐसा क्यूं होता है मैं इस वीडियो में क्लाइन हो तो उसमें अगर हम इस तरीके से बत्ती को मारते हैं तो वो जो है हमारा कूलिंग या वापस से करने लगता है ऐसी दिक्कत आपके साथ में ना आए तो इस वीडियो में आप पूरे बने रही है लाश्ट अब वीडियो को देखी गए उसमें आपको बता हैं तो यहां पे सबसे मेंचीज होती है मोसम अब सफ़ोज कर लिए कि आप उसमें फ्रीज में गेश ६ज़ाईना chỉ आगर आपका जो मोसम गंदा है नमी है यहां उस्वे netThatज की बहुत ज़् täक होती है तो जैसे आप कमप्रिस्ट को चलाएंगे तो हवा जैसे पाइपों के अंदर को जाएगी हमारे तो उसके अंदर मोस्टर होता है नमी होती है तो नमी के करण क्या होता है पाइपों में हारे वो मोस्टर जम जाता है हवा के करण नमी के करण जैसे आप कमप्रिस्ट को चलाते हैं हवा अंद और जाती है तो मोष्यषr पाइपों में जमता है ये चीज आप नोट करेंगे जो नमी पाइप के अंदर गई है मैं बहार की बात겠어 यहांज चारा हुआ जो पाइप हाइप हम जो द्वारा मौसरा के दौबारा बड़सादके मौसरा के दौरा जो हवा है उसमें नमी है वो न तो इसको बाहर निकालेंगे तो सबसे पहले चीज आप मोसम का ध्यान रखेंगे बरसात में जैसे बरसात बारिस पढ़ लगी हो तो उस टेम आप फिरिज के गैस ना डाले या आपकी ठंडी हवा चल ली हो बरसाती जो हवा होती है वो चल ली हो तो उस टेम आप ना करें इसी भी तरीके से आपकी नमी कोड़ ली तो फिरिजर के अंदर जैसी वो जाएगी तो वैसे ही जैसी वो फिरिज में बरफ जमनी चालो होगी तो वैसे ही फिरिजर मिस्टेक आपकी आजाईगी तो आपको करना क्या है यहां से आप कैपलरी को काटेंगे और यहां से आप तो इसको यहां से भी काटेंगे, तो मतल reicht ये वाला पाइप और ये कैपलरी आपकी दोनों फिरिजर में से आ रही हैं, तो आप फिरिजर का कम से कम, आदा घंटा इसका वैक्यूम कर लिए, यहां से आप इस काटेंगे काटने के बाद यहां से आप टाका लगाएंगे और यहां से आप एक पिन वोल लगाएंगे यहां से आप एक पिन वोल लगाएंगे यहां से आप के पास कंप्रेशर होगा या फिर आपके पास वैक्यूम पंप होगा उसमें आप इसको लगाईए और इसका वैक् पैक्रोड लगा करें तक टांका दिए गा देगी वैक्यूम मोड पे इसको डाल देंगे मतलब वैक्यूम कम से वाधा का हिंटा कर लेंगे इसका तो आपका जो भी यहां पे आपके नमीद जा चुकी है फ्रीजर के अंदर वह आपकी बाहर आ जाएगी और जैसी बाहर आ जा से इसको लगा के फिर से आप इसको वplaying किजिए वैक्यूम जैसी हो जाता कम से कम आदा घंटा इसको इस मोसम में बर्सात मोसम में मैं बर्सात मोसम में इसको कम से कम से कम आदा घंटा गंठा वैक्यूम किजिए आपकी फ्रोलम कभी- wł wonो कभीativo English there दालेंगे एक एंटी मोस डालेंगे और एक एंटी मोस डालने के बाद आप इसमें गैस छोड़ देंगे गैस चोड़ने के बाद आपकी कोई भी प्रोडम ऐसी नहीं आईगी बहुत वीवर्स का ऐसा सा मेरे साथ में कमेंट आ रहा है मेरे YouTube पे मेरे WhatsApp बहुत ज्यादा यह मिस नमी बनी तो हमारा जूरी जो प्रोलम है बार बार चोक की आपको आती रहेगी बस आपको थोड़ा सा मोसम का ध्यान रखना है मोसम अगर बरसात हो यह आपके ठंडी नमी रहा रही है तो आप उस मोसम में फिटिश को ना करें कर भी रहें तो आप उसमें एंटी मोस जरूर आपके प्रोलंग कभी नहीं आएं तो आयों दोस्तों यह आपको समझ आग्या होगा और आपको वीडियो पसंद आएं तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरू करें तो दोस्तों मिलते हैं नई अग्जर करन बोसम बावाइए